इन दौर में चाकुबाजी की घटनाय रुकने का नाम नहीं ले रही है कुछ ऐसा ही मामला अलग-अलग दो थाना शेत्रों में चाकुबाजी की चलते युवग गंभी रूप से घायल हो गए जुन्हें उपचार क्लेमिजे अस्पतार में भरती कराए गया है बता दे की पहला मामला पलासिय थाना शेत्र के सम्विदा नगर के पास अग्यात तीन से चार बदमाशों ने कपड़ा व्यवसाई पर पुरानी रंजश की चलते चाकुब से वार कर घायल कर दिया बीच बचाव करने आए एक अन्य युवग भी वारदात का शिकार हो गया चाकु सिवार कर घायल कर दिया और मौके से फरार हो गया है घटना के बाद घायल दीपक उपचार क्लिनेजे इस्पताल में भरती कराया गया है फिलहाल दोनों ही मामलों में पुलिस ने प्रकरन पंजी बद कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है अब यह सवाल खड़ बुले आपका मौका दो मुझे तो भाएया ने मौकी इस ने डिया तो इसके बाद लिए चौड़ के चले जा और पईसे दे दारू बिने के लिए में को तो बहुत यह ने डिखली तो उनने चाकु और पिष्टल अड़ा के और मिमाहा से चले गया तो रुने प्रशा को द तोड़ी दूर से मैंने देखा तो उसको इटी इट से मार रहे हैं अक्की ठाकरे रवी आदो और गुलू परमार यह आए दिन उत्पात मचाते रहते हैं जो तिन बार घर पे भी खत्तर चला है उन्हें और पुरानी जन्जिस के कारण पिश्टल दिखा गया में को डरा जिया था में दीपक गितकर अभी तो जानकारी अभी हमें यही आई थी कि रहूल रहूल आगया और प्रियंका हुजा है इसके साथ चाकवाजी की वेटना हुई है किसने मारा है क्यों मारा है इसके बारे में तर्दिक कर रहे हैं इनकी सब्सक्राण है और ऐसी जनकारी में आया इनका किसी से कुछ पुराना विवाज चल रहा था उसके लेगर घटना हुई है लेकिन अभी तजदीक कर रहे हैं और पूस्ताइब कंडिशन तो इस्टेबल है कंडिशन तो ठीक है कपड़े के यहां पर यह था इनका कुछ